Physics में हम लोग, मैंने बताया ना कि Physics है क्या। Physics एक आ, आ, हम बोल सकते हैं सिस्टमेटिक नॉलेज है नेचर के about, where we see nature as composed of matter and energy. Matter, energy, space, time, ये चार चीजें हमारा फोकस रहता है। Physics का मैंने range बताया, Physics को मैंने domains में बांटा, Physics में मैंने मैंने classical और मॉडर्न और रिलेटिविस्टिक domains बताए। Physics में मैंने ये भी बताया कि हम क्या क्या चीजें इलेवन ट्वेल्थ के सिलेबस की अगर बात करें तो कवर करते हैं। Mechanics, heat and thermodynamics, oscillation waves, electromagnetism, optics, modern physics. फिर अभी मैं बताने जा रहा हूं कि Physics में दो इंपॉर्टेंट थ्रस्ट के बारे में। Physics में दो इंपॉर्टेंट थ्रस्ट हैं, एक है unificationism और दूसरी है reductionism. ये दो वर्ड आपको कहीं ना कहीं मिलेंगे। Unificationism अगर दिख ना रहा हो तो मैं यहां लिख देता हूं, unificationism. Physics में दो इंपॉर्टेंट थ्रस्ट हैं, unificationism प्लस reductionism. क्या है दोनों मैं अभी बताने जा रहा हूं। देखिए ऐसा है, एज ए फिजिसिस्ट जब हम चीजों को देखते हैं तो हम सारी चीजों को अलग अलग नहीं देखते कि ये स्टैंड अलोन अलग इवेंट है, ये अलग इवेंट है, सब चीजें दुनिया में रैंडमली हो रही ना। Physics में हम चीजों को यूनिफाई करने की कोशिश करते हैं, हम कनेक्शन ढूंढने की कोशिश करते हैं, इंटरलिंक्स ढूंढने की कोशिश करते रहते हैं। एक फिजिसिस्ट की इस अप्रोच को जहां पर वो चीजों को इंटरलिंक करने की कोशिश करता रहता है, कॉमन कॉमन फिनोमेना ढूंढने की कोशिश करता रहता है, इसको बोलते हैं unificationism. क्या बोलते हैं? Unificationism मतलब यूनिफाई करना, जोड़ना, इंटरलिंक करना। अब जैसे फोर्सेस के ही बारे में ले लें, बहुत टाइप के फोर्स होते हैं। वेट एक फोर्स है, gravitational force, नॉर्मल रिएक्शन, ये मैंने इसको हाथ पे रख दिया अपने सरफेस पे, वेट के साथ नॉर्मल रिएक्शन भी लग रहा है, चलाने लगा, रब करने लगा, फ्रिक्शन भी लग रहा है दोनों की सरफेसेस के बीच में। इसको मैंने स्ट्रिंग से बांध दिया, स्ट्रिंग का टेंशन भी है, स्प्रिंग से बांध दिया, स्प्रिंग फोर्स है। इसको मैंने ऐसे सरफेस पे रख दिया तो हो सकता है इनके बीच में कोहेजन, एडेशन, एडहेसिव फोर्सेस भी लगने लगे, चिपक जाता है। देखिए अब देखिए ये मैग्नेटिक, ये बोर्ड मैग्नेटिक, इसको मैंने ऐसे चिपका दिया, मैग्नेटिक बोर्ड से चिपक जाता है, तो मैग्नेटिक फोर्सेस भी हैं। तो बहुत सारे फोर्स है, पानी में कोई चीज विस्कस फोर्स है, एयर में तो एयर फ्रिक्शन का फोर्स, ऐसे दुनिया भर में इतने सारे फोर्सेस हैं। तो क्या हम हर फोर्स को अलग अलग तरीके से ठीक है करते हैं स्टडी, लेकिन कहीं ना कहीं फिजिसिस्ट ये सोचता है कहीं ये फोर्सेस इंटरलिंक तो नहीं है, और सच में इंटरलिंक्ड हैं। सारे फोर्सेस दुनिया भर के देख लो, जितने भी दुनिया भर में जितने भी फोर्सेस हैं वो कहीं ना कहीं इंटरलिंक्ड हैं। और वो इंटरलिंक इस तरीके से हैं कि classical लेवल पे बोला जाता है कि जितने भी फोर्सेस हैं वो अल्टीमेटली चार कैटेगरीज में बांटे जा सकते हैं। Gravitational force, electromagnetic force, strong nuclear force, weak nuclear force. Gravitational force, Electromagnetic force, strong nuclear force, strong interaction भी बोल सकते हैं, weak nuclear force, weak interaction भी बोल सकते हैं। न्यूक्लियस के भीतर ही लगते हैं, इसलिए मैंने न्यूक्लियर बोला। अच्छा, यही टेंडेंसी आगे भी तक चलती रही, ऐसा नहीं कि चार, फिर लोगों ने ढूंढा तो फिर बोला नहीं भाई electromagnetic और वीक एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है, तो उसका नाम इलेक्ट्रोवीक रख दिया। फिर एक और थ्योरी अभी डेवलप हो रही है, स्ट्रिंग थ्योरी, वो बोलती नहीं है सारी चीजें आपस में रिलेटेड है, एक ही फिनोमेना है, तो चल रहा है, इन प्रोसेस है। बट कहीं ना कहीं फिजिसिस्ट चीजों को इंटर रिलेट करने की कोशिश करते हैं, इसको बोलते हैं यूनिफिकेशनिज्म। इसे Energy भी तो हम लोग इंटरलिंक करते हैं भाई, काइनेटिक Energy पोटेंशियल Energy दो अलग अलग चीजें नहीं है, कहीं ना कहीं काइनेटिक Energy पोटेंशियल Energy में, पोटेंशियल Energy काइनेटिक Energy में कन्वर्ट हो जाती है, तो हीट Energy भी तो काइनेटिक Energy में कन्वर्ट हो सकती है, काइनेटिक Energy हीट में कन्वर्ट हो सकती है। हर फॉर्म ऑफ Energy एक दूसरे में कन्वर्ट हो सकता है, तो एनर्जीज भी तो आपस में इंटरलिंक्ड होती हैं, तभी तो एक दूसरे से कन्वर्ट कर लेते हैं। भाई वही विंड Energy आपको इलेक्ट्रिकल Energy भी दे सकती है पावर प्लांट में, वही gravitational पोटेंशियल Energy टरबाइन चला के electrical energy, electrical energy light में कन्वर्ट हो जा रही है यहाँ पे बल्ब में। तो एनर्जीज आपस में इंटर कन्वर्ट हो सकती है क्योंकि सारे के सारे कहीं आपस में इंटरलिंक्ड हैं, Energy के ही वो फॉर्म्स हैं, फोर्स के ही फॉर्म्स हैं। ये जो टेंडेंसी है देखने की, इसको बोलते हैं यूनिफिकेशनिज्म। दूसरी एक टेंडेंसी है reductionism, उसके बाद फिर से यूनिफिकेशन पे आते हैं, पर रिडक्शन वर्ड जान लेते हैं। रिडक्शनिज्म मतलब रिड्यूस करना, छोटा करना, तोड़ना। अब जैसे मान लीजिए मैं गैस के बारे में बात करूं, एयर के बारे में स्टडी कर रहा हूं, बट एयर का अपना जो भी बिहेवियर होगा कहीं ना कहीं वो एयर के अपने एक कंस्टिट्यूएंट मॉलिक्यूल के बिहेवियर से आ रहा है। अगर हम उस इस रूम में इस एयर के मॉलिक्यूल का बिहेवियर स्टडी कर लें तो कहीं ना कहीं हम उसको जनरलाइज कर सकते हैं पूरे एयर के लिए। तो देखिए यूनिफिकेशनिज्म का मतलब जोड़ जोड़ के बड़ा करना और रिडक्शनिज्म का मतलब है तोड़ तोड़ के छोटा करना। दोनों चीजें करते हैं हम, छोटी छोटी चीजों को जोड़ के इंटरलिंक भी करते हैं और जो बड़ा कोई मैक्रोस्कोपिक फिनोमेना है तो उसको छोड़ छोड़ के तोड़ तोड़ के उसके इंडिविजुअल कंस्टिट्यूएंट लेवल पे भी जाके देखते हैं। इसको बोलते हैं रिड्यूस करना, रिडक्शनिज्म। यूनिफिकेशनिज्म मतलब यूनिफाई करना, रिड्यूस करना मतलब रिडक्शनिज्म। जैसे गैस की स्टडी करते वक्त हम उसके मॉलिक्यूल के लेवल को, मॉलिक्यूल पे लेवल पे जाके स्टडी करें तो वो रिडक्शनिज्म कहलाएगा। तो ये दो इंपॉर्टेंट थ्रस्ट हैं Physics में, एक है यूनिफिकेशनिज्म और दूसरा है रिडक्शनिज्म। और यूनिफिकेशनिज्म को हम लोग डिटेल में करेंगे इन टर्म्स ऑफ Physics में फोर्सेस का। इस चैप्टर में अगर आप NCERT पढ़ोगे तो इसको बड़ा डिटेल में उन्होंने डिस्कस किया है, फोर्सेस का यूनिफिकेशनिज्म। तो मैंने बताया कि जितने भी फोर्सेस हमें दिखाई दे रहे हैं, normal reaction, tension, friction, air air friction, viscosity, जो भी है, वो सारे के सारे फोर्सेस अल्टीमेटली चार में डिवाइड कर सकते हैं: gravitational force, electromagnetic force, strong nuclear force, weak nuclear force. और उसमें भी मैं बता रहा हूं, आंखों से जो दिखते हैं जितने भी फिनोमेना, वो सारे के सारे या तो ग्रेविटेशन है या तो electromagnetic है। देखो अगर हमें कोई चीज दिखाई दे रही है और उसमें इंटरेक्शन मास की वजह से हो रहा है, जैसे मैं अर्थ यहाँ पे खड़ा हूं तो अर्थ मुझे अपनी तरफ खींच रही है, तो वो मास मास का इंटरेक्शन gravitational फोर्स है। अर्थ के चारों तरफ मून घूम रहा है, सन के चारों तरफ घूम रही है, तो वो gravitational फोर्स है। वेट भी एक तरह का gravitational फोर्स है। तो मास मास का इंटरेक्शन gravitational. दूसरा है Charge Charge का इंटरेक्शन।
तो Charge Charge के इंटरेक्शन की वजह से जो फोर्स है वो electromagnetic फोर्स है। फ्रिक्शन एक टाइप का electromagnetic फोर्स है, टेंशन एक टाइप का electromagnetic फोर्स है, नॉर्मल रिएक्शन electromagnetic फोर्स है। ये सारे के सारे electromagnetic फोर्स है। दो भी आंखों से देख रहा है, अगर वो मास मास इंटरेक्शन से नहीं है तो समझ लो Charge की वजह से आया है, तो वो कहीं ना कहीं माइक्रोस्कोपिक लेवल पे Charge या उसके रिलेटेड कुछ फिनोमेना से ही है, या इलेक्ट्रिकल या मैग्नेटिक इंटरलिंक करके बोल देते हैं electromagnetic phenomena, electromagnetic interaction है। न्यूक्लियस के लेवल पे जाते हैं तो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर और वीक न्यूक्लियर। तो मैंने क्या बोला, ये जो चार फोर्सेस हैं, अगर मास मास का इंटरेक्शन है तो इसका मैं कलर चेंज कर लेता हूं तो और अच्छे से दिखाई देगा, ब्लू ले लेता हूं, तो वो gravitational है। Charge Charge का इंटरेक्शन है तो वो electromagnetic है। Charge का या मैग्नेट, वैसे मैग्नेटिक फिनोमेना भी Charge की वजह से आता है, Charge के चलने से बनती है करंट, करंट की वजह से आता है मैग्नेटिक फील्ड। तो मैग्नेट, मैग्नेटिज्म और इलेक्ट्रिसिटी दो अलग अलग फिनोमेना नहीं है। इंटरलिंक कर लिया देखो अभी कभी कि इलेक्ट्रिसिटी Charge की वजह से, मैग्नेटिज्म मैग्नेट की वजह से, मैग्नेट आता है Charge के चलने की वजह से, नहीं करंट, तो इलेक्ट्रिसिटी मैग्नेटिज्म यूनिफाई हो गए। और मैक्सवेल ने तो एक और चीज बोल दी थी कि लाइट एक इलेक्ट्रॉनिक वेव है, तो इलेक्ट्रिसिटी मैग्नेटिज्म और ऑप्टिक्स को यूनिफाई कर दिया था। तो यही तो unificationism है, चीजों को कनेक्ट करते रहते हैं। एवरीडे लाइफ में जो कुछ भी देखता है वो या तो gravitational फोर्स से या electronic फोर्स से लिंक्ड है। gravitational फोर्स भी इंफिनिटी तक लग सकता है, electronic फोर्स भी इंफिनिटी तक लग सकता है, इनकी range थ्योरेटिकली इन्फिनाइट है, बट इसके लिए Charge चाहिए, इसके लिए मास चाहिए। अब आते हैं न्यूक्लियस के भीतर। अब ये बताओ न्यूक्लियस के भीतर अगर यहां पे ना दिख रहा हो तो मैं नीचे बना दूं, यही ले लेते हैं, इसमें क्या दिक्कत है। ये मान लीजिए न्यूक्लियस है, जहां यहां ले लेते हैं, ये न्यूक्लियस है, I hope कि दिख रहा होगा। न्यूक्लियस के भीतर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, ये लो न्यूट्रॉन। प्रोटॉन प्रोटॉन में gravitational फोर्स लगता होगा, gravitational फोर्स अट्रैक्टिव होता है, ग्रेविटी जो होती है मास मास को हमेशा अट्रैक्ट करता है, यूनिवर्सली अट्रैक्टिव नेचर का होता है। electromagnetic forces होते हैं Charge Charge के बीच के, वो अट्रैक्टिव भी हो सकते हैं, रिपल्सिव भी हो सकते हैं। लाइक चार्जेस रिपेल करते हैं, अनलाइक चार्जेस अट्रैक्ट करते हैं। तो अब प्रोटॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन के ऊपर तो कोई Charge होता नहीं, तो प्रोटॉन प्रोटॉन ग्रेविटी की वजह से अट्रैक्ट करेंगे, बट उनका gravitational फोर्स बहुत वीक फोर्स होता है। इनफैक्ट वीक भी नहीं बोलना चाहिए, बोलना चाहिए वीकेस्ट फोर्स। gravitational फोर्स तभी पता चलता है, तभी कंसिडरेबल होता है, तभी सिग्निफिकेंट होता है जब मासेस बड़े होते हैं। जैसे अर्थ सन के बीच में फोर्स पता चलेगा क्योंकि उनके मासेस बड़े हैं। अर्थ का मास six into ten power twenty four K G है, है ना। तो बड़े मासेस में gravitational फोर्स पता चलेगा, बट छोटे मास में अभी देखो चॉक होल्डर हो, मुझमें कोई फोर्स लग रहा है, जबकि दो मास है, gravitational फोर्स अट्रैक्ट करने चाहिए, बट क्यों नहीं चल रहे हैं? क्योंकि इतना वीक है कि वो पता नहीं चलेगा, टेंडिंग टू जीरो है। बट electromagnetic फोर्स भी वीक होता है, बट gravitational फोर्स से तो स्ट्रॉन्ग ही होता है। तो electromagnetic फोर्स और gravitational फोर्स का नेचर देखो अलग अलग है। gravitational प्रोटॉन प्रोटॉन को अट्रैक्ट करेगा, बट electromagnetic प्रोटॉन प्रोटॉन में रिपल्सन लगेगा। डोमिनेट कौन करेगा? electromagnetic, क्योंकि वो बड़ा होता है। तो सारे न्यूक्लियस के भीतर प्रोटॉन एक दूसरे को रिपल करके न्यूक्लियस को तोड़ देने चाहिए तब तो, भाई gravitational फोर्स रोक नहीं सकता, electromagnetic रिपल्सन लग रहा है और रिपल्सन तो ये न्यूक्लियस को तोड़ देना चाहिए था, लेकिन टूटता है क्या? न्यूक्लियस अनस्टेबल हो जाता है क्या? ऐसे टूट जाता है? हाँ ये अलग बात है, एक बार बहुत बल्कि हो जाए तो टूट जाता है, रेडियो एक्टिविटी होने लगती है, बट उसके अलग रीजन है, वो हम लोग करेंगे, बाइंडिंग एनर्जी वगैरह होता है उसका रीजन। अब बट अभी ये बताओ, न्यूक्लियस तो स्टेबल होता भी तो है, तो क्यों स्टेबल है? तो इसलिए क्योंकि कोई और फोर्स भी होता होगा gravitational और electromagnetic के सिवा, जो न्यूक्लियस के भीतर इन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स को बांध के रखता होगा। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स को बोलते हैं न्यूक्लियॉन्स। तो इन न्यूक्लियस के भीतर के न्यूक्लियॉन्स को, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स को nucleus Fermi ten power minus fifteen metre की साइज का होता है, इतने range में एक फोर्स इनको बाइंड करके रखता है, जिस फोर्स के बारे में हमें बहुत ज्यादा तो नहीं पता, बट इतना पता है कि अट्रैक्टिव होता है, वो बस इसी range में लगता है और इन न्यूक्लियॉन्स को एक बाइंडिंग ग्लू की तरह काम करता है, बाइंडिंग सीमेंट की तरह काम करता है, इनको पकड़ के रखता है। उस फोर्स को बोलते हैं स्ट्रॉन्ग nuclear force. ये strong interaction, strong interaction, strong interaction. Gravitational force mass mass की वजह से, electromagnetic Charge की वजह से स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन न्यूक्लियस के भीतर लगता है ten to the power minus fifteen metre, ten to the power minus fifteen metre की range में वो सारे न्यूक्लियॉन्स को बांध करके रखता है। अब आते हैं weak इंटरेक्शन। ये weak इंटरेक्शन क्या है? तो देखिए न्यूक्लियस के भीतर जो प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स हैं वो भी एलिमेंट्री पार्टिकल, हमें पहले जरूर बताया जाता था कि electron, proton, neutron elementary particle हैं, but elementary particle proton neutron खुद इटसेल्फ क्वार्क से मिलके बने होते हैं। तो यानी कि उन, अब ये कैसे पता क्वार्क से मिलके बने होते हैं? जो न्यूक्लियस में एक, एक, एक तरीके से बोल सकते हैं रेडियो एक्टिविटी, रेडियो एक्टिविटी में एक फिनोमेना होता है जिसको बोलते हैं proton neutron interconversion. Proton neutron में कन्वर्ट हो रहा हो, न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कन्वर्ट हो, तो उसमें बीटा रेज निकलती हैं और उसमें पार्टिकल्स निकलते हैं न्यूट्रिनो और एंटी न्यूट्रिनो। तो जो बीटा रेज न्यूट्रिनो एंटीन्यूट्रिनो की मैं बात कर रहा हूं, उससे ये पता चलता है कि प्रोटॉन न्यूट्रॉन में टूटा, तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन इटसेल्फ क्वार्क से मिलकर बने होते हैं, तीन क्वार्क से, दो अप एक डाउन प्रोटॉन, दो डाउन एक अप तो न्यूट्रॉन। तो ये जो क्वार्क से मिलकर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन बने होते हैं, ये प्रोटॉन न्यूट्रॉन क्वार्क के बीच में भी तो कोई फोर्स होगा जो इनको बाइंड करके रखा होगा, रीअरेंज हो रहे होंगे। तो वो वाला जो फोर्स है वो है weak इंटरेक्शन। कौन सा है? weak, वो और छोटे लेवल पे लग रहा है। तो gravitational electromagnetic macroscopic phenomena, strong nuclear और weak nuclear microscopic phenomena वाले फोर्सेस हैं न्यूक्लियस के भीतर। इनफैक्ट weak जो nuclear force है ये और छोटे लेवल पे लगता है, ten to the power minus sixteen metre या उससे भी कम। gravitational electromagnetic बड़े लेवल पे जीरो से लेकर इन्फिनिटी तक कहीं पे भी लग सकते हैं, but strong nuclear ten power minus fifteen metre पे ही लगेगा, weak न्यूक्लियर उससे भी छोटा ten power minus sixteen metre पे लगेगा। तो और इन फोर्सेस के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए ऐसा है कि जो gravitational फोर्स है मास मास के बीच में लगता है, यूनिवर्सली अट्रैक्टिव होता है, range infinity होती है। इन्फिनिटी range का मतलब ये है कि यहाँ से लेके अर्थ सन बहुत एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस पे है, लेकिन तब भी लगता है ना। और अर्थ तो इन्फिनिटी तक, थ्योरेटिकली इन्फिनिटी तक फोर्स लगा सकता है, कोई भी ऑब्जेक्ट लगा सकता है। ये अलग बात है कि वो इन्फिनिटी तक लगाएगा, कितना लगाएगा, जीरो लगाएगा। इतना कम नॉर्मल मासेज में इतना कम होता है कि इसको इग्नोर कर देते हैं क्योंकि ये वीकेस्ट फोर्स है। सबसे आप बोल सकते हैं मैग्नीट्यूड वाइज सबसे स्मॉलेस्ट फोर्स अगर आप बोला जाए कि जिसकी स्ट्रेंथ सबसे कम होती है, वीकेस्ट फोर्स, वो gravitational फोर्स है। और सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग फोर्स होता है स्ट्रॉन्ग nuclear force, सबसे वीक फोर्स होता है gravitational फोर्स। तो gravitational फोर्स के बारे में यूनिवर्सली अट्रैक्टिव होता है। एक और चीज मैं बता देता हूँ जो यहाँ पे नहीं लिखी टेबल पे, दोनों मासेस को मिलाने वाली लाइन के अलॉन्ग लगता है। इसको, इस प्रॉपर्टी को बोलते हैं सेंट्रल फोर्स। अगर दो ऑब्जेक्ट को मिलाने वाली लाइन के अलॉन्ग फोर्सेस लगे तो उसको बोलते हैं सेंट्रल फोर्स। gravitational फोर्स एक सेंट्रल फोर्स है। दूसरा gravitational फोर्स कंजर्वेटिव होता है। कंजर्वेटिव का मतलब ये है कि अगर और कोई फोर्स ना लगे, सिर्फ gravitational फोर्स हो या सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्स हो, तो अभी इतना पढ़ा नहीं इसलिए मैंने सिर्फ gravitational फोर्स बोला। सिर्फ gravitational फोर्स हो तो मैकेनिकल एनर्जी को कंजर्व रखता है। कंजर्वेटिव फोर्स, और कंजर्वेटिव फोर्सेस में पोटेंशियल एनर्जी होती है, जैसे gravitational पोटेंशियल एनर्जी एमजीएच वाली। तो सेंट्रल फोर्स है, कंजर्वेटिव फोर्स है। बाकी ऐसा माना जाता है कि हर फोर्स जब लगता है, जैसे दो मास हैं एक दूसरे पे दूर से लगा रहे हैं, नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स, बिना कॉन्टैक्ट के एक दूसरे पे फोर्स लगा रहे हैं, तो सर्टन पार्टिकल का एक्सचेंज हो रहा होगा। वो भले आंखों से ना दिख रहा हो, बट एक सर्टन हाइपोथेटिकल पार्टिकल का एक्सचेंज हो रहा होगा। gravitational फोर्स के लिए जो पार्टिकल रिस्पॉन्सिबल माना जाता है उसको बोलते हैं ग्रेविटॉन। gravitational फोर्स के लिए जो पार्टिकल रिस्पॉन्सिबल माना जाता है उसको बोलते हैं ग्रेविटॉन। जैसे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, फोटॉन, वैसे ग्रेविटॉन। तो ग्रेविटॉन किसी ने देखा नहीं है, किसी ने इसके बारे में कोई रिसर्च बहुत ज्यादा नहीं हुई है, बट ऐसे समझ लो कि एक हाइपोथेटिकल एलिमेंट्री पार्टिकल माना जाता है ग्रेविटॉन, जो रिस्पॉन्सिबल होता है gravitational फोर्स के लिए। और आगे बढ़ते हैं, electromagnetic फोर्स की बात करते हैं। तो वही बताया, like charges repel, unlike charges attract. इसकी स्ट्रेंथ, अब देखो ग्रेविटी की स्ट्रेंथ टेन पावर माइनस थर्टी नाइन के लेवल पे थी, तो इसकी one upon one thirty seven है। वन किसको रखा है? स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर को। तो देखिए gravitational फोर्स से तो ज्यादा ही स्ट्रॉन्ग electromagnetic. इनफैक्ट ये जो टेबल बनी है वो स्ट्रेंथ के हिसाब से बनी है। सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग nuclear force है वन, electromagnetic थोड़ा सा weak one upon one thirty seven, hundred का फैक्टर आ गया। वीक और छोटा टेन पावर माइनस सिक्स, और ग्रेविटेशन टेन पावर माइनस थर्टी नाइन, सबसे जो वीकेस्ट है वो gravitational है। सबसे स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग nuclear force, फिर electromagnetic, फिर वीक, फिर gravitational. range बताया जाए, भाई gravitational की इन्फिनिटी, electromagnetic की भी इन्फिनिटी है। K Q one Q two by R square, charges में इन्फिनाइट डिस्टेंस तक लग सकता है, ये बात है इनसिग्निफिकेंट लगेगा, इन्फिनिटी पे ऑब्वियसली जरूर लगेगा। electromagnetic फोर्स हमेशा अट्रैक्टिव नहीं होता, लेकिन लाइन के अलॉन्ग ही लगता है, इसलिए वो भी सेंट्रल है। उसमें भी पोटेंशियल एनर्जी होती है, electromagnetic पोटेंशियल एनर्जी, भाई चार्जेस के बीच की पोटेंशियल एनर्जी कई जगह यूज भी होती है, तो वो भी एक कंजर्वेटिव फोर्स है, वो भी एक सेंट्रल फोर्स है। इनवर्स स्क्वायर लॉ, ऐसे फोर्सेस जो वन अपॉन आर स्क्वायर को फॉलो करें उनको बोलते हैं they follow inverse square law.
कौन कौन है? G M one M two by R square, ये भी देखो इनवर्स स्क्वायर लॉ फॉलो कर रहा है। K Q one Q two by R square, ये भी इनवर्स स्क्वायर लॉ फॉलो कर रहा है। तो gravitational और electromagnetic दोनों फॉलो करते हैं इनवर्स स्क्वायर लॉ। ये भी इनवर्स स्क्वायर लॉ फॉलो करता है, ये भी इनवर्स स्क्वायर लॉ फॉलो करता है, ये दोनों इनवर्स स्क्वायर लॉ फॉलो करते हैं। But strong nuclear, weak nuclear ना तो सेंट्रल होते हैं, ना तो कंजर्वेटिव होते हैं, ना तो इनवर्स स्क्वायर लॉ फॉलो करते हैं। तो उनके बारे में हमें बहुत ज्यादा कुछ पता भी नहीं, बस इतना पता है कि strong nuclear force ten power minus fifteen metre fermi की range में लगता है, और ये बांध के रखता है न्यूक्लियॉन्स को आपस में बांध के रखता है। ये अलग बात है, प्रोटॉन न्यूट्रॉन मैंने बताया था क्वार्क से मिलकर बने होते हैं। और जो पार्टिकल मॉडल है, अभी जो Physics का एलिमेंट्री पार्टिकल का मॉडल है, उसमें इन सबको एक कलेक्टिव नाम दिया गया gluons. Strong nuclear force gluons के बीच में लगता है, ग्लूऑन्स, ग्लूऑन्स के बीच में लगता है। और जो weak nuclear force है उसकी range ten power minus sixteen या टेन पावर माइनस एटीन यहाँ पे लिखी है, बट मैं आपको बताता आकाश और एल के मॉड्यूल में टेन पावर माइनस सिक्सटीन मीटर लिखी है, तो आप उससे कंफ्यूज मत हुआ कि यहाँ पे टेन पावर माइनस एटीन है। इतना पक्का है कि न्यूक्लियस के भी और छोटे लेवल पे टेन पावर माइनस फिफ्टीन से छोटे, तो आकाश और एल के मॉड्यूल में देखोगे तो टेन पावर माइनस सिक्सटीन मीटर लिखा है weak न्यूक्लियर का, यहाँ टेन पावर माइनस एटीन मीटर है, तो ऑब्वियसली ये भी कोई गलत नहीं होगा, और वो उनका तो पता नहीं। <laughs> टेन पावर माइनस एटीन मीटर। और पार्टिकल इन ये लगता है बोसॉन्स के बीच में, डब्ल्यू और जेड बोसॉन्स, जैसे हिग्स बोसॉन अभी नया एक पार्टिकल डिस्कवर हुआ था, तो उसी टाइप के कुछ सिमिलर टाइप के पार्टिकल्स होते हैं bosons, W and Z boson in particular, उनके बीच में लगता है weak nuclear. Graviton, gluon, electromagnetic force, इन्होंने नहीं स्पेसिफाई के बारे में तो फोटॉन्स के बीच में electromagnetic फोर्स के रिस्पॉन्सिबल जो पार्टिकल है वो फोटॉन है, और ये बोसॉन्स, weak nuclear बोसॉन, फिर से बोला हूं, gravitational graviton, electromagnetic photon, strong nuclear gluons, gluons और weak nuclear bosons, W and Z bosons, ये एलिमेंट्री पार्टिकल है। range दो की इन्फिनिटी है, gravitational electromagnetic, फिर उसके बाद स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर टेन पावर माइनस फिफ्टीन, फिर उसके बाद weak nuclear ten power minus sixteen या टेन पावर माइनस एटीन, सबसे ज्यादा range gravitational electromagnetic, सबसे कम weak न्यूक्लियर। स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा किसकी है? सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर, उसके बाद electromagnetic, उसके बाद weak न्यूक्लियर, उसके बाद ग्रेविटेशन। तो स्ट्रेंथ का ऑर्डर बता दिया, range का ऑर्डर बता दिया, एलिमेंट्री पार्टिकल बता दिए, नेचर बता दिया, कुछ कुछ बेसिक चीजें। और इनके बीच में इंटरेक्शन, इनके बीच में भी इंटरलिंकिंग हुई है, यूनिफिकेशन की, की कोशिश की गई है। और लोगों ने जब यूनिफाई करने की कोशिश की तो उन्होंने पाया कि जो electromagnetic फोर्स है और जो weak न्यूक्लियर है वो आपस में इंटर रिलेटेड है, उसको नाम दिया गया इलेक्ट्रो वीक फोर्स। तो चार के बजाय, चार fundamental forces के बजाय तीन फोर्स की भी थ्योरी दी जाती है, दो की भी दी जाती है और एक की तो खैर स्ट्रिंग थ्योरी, सबकी यूनिफाइड थ्योरी की बात तो चली ही रही है Physics में। बट अभी जो NCERT में वो चार का अगर उन्होंने नाम दिया तो आप स्कूल एग्जाम से पूछो तो आप चार ही लिखना। आगे।